अस्सलाम वालेकुम क्लास। आज हम अपना ऑनलाइन क्लासेस का सेशन फिर से स्टार्ट कर रहे हैं एनालिसिस ऑफ टाइम सीरीज़ के चैप्टर से। आप लोगों को पता है कि जब आप डाटा को क्लासीफाई कहते हैं तो फोर टाइप्स में करते हैं, quantitative data, qualitative data, temporal और जियोग्राफिकल। क्वालिटेटिव डाटा ऐसा डाटा होता है जिसमें आप क्वालिटीज़ के अकॉर्डिंग डाटा को करते हैं, क्वांटिटीज़ के अकॉर्डिंग डाटा को कर रहे होते हैं। क्वांटिटीज़ में हाइट, वेट इस तरह से आ जाता है। क्वालिटेटिव डाटा में आप एट्रीब्यूट्स को जज करते हैं। एट्रीब्यूट्स ऐसी क्वांटिटीज़ होती हैं जो कि न्यूमेरिकली मेज़र नहीं की जा सकती, उनको आप सिर्फ ऑर्डिनल ऑर्डर दे के या उनको ग्रे वो कैटेगरीज के अकॉर्डिंग आप करते हैं। इसको कैटेगोरिकल डाटा भी कहते हैं। टाइम सीरीज़ के एनालिसिस के लिए जो डाटा आप यूज़ करते हैं वो टेम्पोरल डाटा कहलाता है या क्रोनोलॉजिकल डाटा भी कहलाता है। जियोलॉजी जियोग्राफिकल डाटा ऐसा डाटा होता है जो लैंड के अकॉर्डिंग आपने डिस्ट्रीब्यूट किया होता है। एनालिसिस ऑफ टाइम सीरीज़ में आप सक्सेसिव टाइम पीरियड्स के अकॉर्डिंग डाटा को एक्सप्रेस करते हैं और डाटा को डिस्क्राइब करते हैं। एक और ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता दूं कि हिस्टोग्राम ऐसा चार्ट होता है जो कि टाइम सीरीज़ के लिए इस्तेमाल नहीं होता बल्कि फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन के लिए इस्तेमाल होता है। और हिस्टोरीग्राम, हिस्ट्री से हिस्टोरीग्राम आपके पास ऐसा ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होती है जिसमें टाइम सीरीज़ का डाटा प्रेजेंट किया जाता है। यहाँ पर कुछ और इम्पोर्टेंट डेफिनेशंस भी हैं। सिग्नल, सिग्नल ऐसा सिस्टमेटिक कंपोनेंट ऑफ वेरिएशन है जो कि टाइम सीरीज़ में आ रहा होता है, और नॉइस आपके पास इर्रेगुलर कंपोनेंट ऑफ वेरिएशन होता है जो कि टाइम सीरीज़ में आता है। अगर सिस्टमेटिक कंपोनेंट होगा तो सिग्नल कहलाएगा, अगर इर्रेगुलर होगा तो नॉइस कहलाएगा। हिस्टोग्राम जैसा कि मैं आपको बता चुकी हूँ, सक्सेसिव टाइम पीरियड्स के अकॉर्डिंग आपने वैल्यूज़ को, प्रोडक्शन, पॉपुलेशन, किसी भी किस्म की जो भी वैल्यू है उसकी प्लॉटिंग की तो वो आपके पास ग्राफ क्या कहलाएगा, हिस्टोग्राम कहलाएगा। टाइम सीरीज़ के कंपोनेंट्स बेसिकली फोर होते हैं, secular trend, seasonal trend, cyclical trend और इरेगुलर ट्रेंड। ये इसमें दो तरह के मॉडल्स इन्वॉल्व होते हैं, एक तो आपका प्रोडक्टिव मॉडल कहलाता है, एक आपका एडिटिव मॉडल होता है। ज़्यादातर आपका प्रोडक्टिव मॉडल यूज़ किया जाता है। ठीक, इसमें कोडिंग टाइम पीरियड का थोड़ा सा बताया हुआ है। उसमें यह है कि अगर आपका वन ईयर के अकॉर्डिंग है तो आपने किस तरह से करना है उसको। एक तो यही है कि आपने स्टार्टिंग मंथ को ओरिजिन ले लेना है ज़ीरो वन टू थ्री फोर करके, या फिर आप सेंट्रल ईयर को ओरिजिन लेके माइनस वन माइनस टू ऊपर और नीचे वन टू करती हैं। और इसी तरह अगर आपके वन ईयर कोडिंग के साथ चल रहा होता है, ये देखिए उसने बताया है अगर सेंटर में लिया तो।
और इसी तरह अगर आपके इवन है ईयर्स और हाफ़ ईयर आपने डिफरेंस लेना है तो उसमें करने का तरीका होता है minus point five, one point five, minus two point five और नीचे प्लस की वैल्यूज़ के साथ। और इसी तरह अगर हाफ़ ईयर यूनिट है तो minus one, minus three, minus five और वन थ्री फाइव इस तरह करके आप इसको करते हैं।